नमस्ते मित्रों, सभी को जय श्री कृष्णा। आज हम जानेंगे गीता सार क्या है। आपको बहुत लोगों को मालूम नहीं होगा कि चौदह दिसंबर को गीता जयंती है तो गीता जयंती पर गीता का सार जाने। जो हुआ अच्छा हुआ, जो हो रहा है वह अच्छा हो रहा है, जो होगा वह भी अच्छा ही होगा। तुम्हारा क्या गया जो तुम रोते हो? तुम क्या लाए थे जो तुमने खो दिया? तुमने क्या पैदा किया था जो नष्ट हो गया? तुमने जो लिया यहीं से लिया, जो दिया यहीं पर दिया। जो आज तुम्हारा है कल किसी और का था, परसों किसी और का हो जाएगा। परिवर्तन संसार का नियम है। तो भगवान यही बता रहे हैं कि जो शाश्वत चीज़ है और एक प्राकृतिक चीज़ होता है। तो प्रकृति क्या है? नष्ट होने वाली चीज़ है। प्रकृति मतलब अष्टधा प्रकृति, उसमें आ जाएगा जल, पानी, अग्नि, वायु, ये सब नष्ट होने वाला चीज़ है। अष्टधा प्रकृति, शरीर, ये सब चीज़ें हैं ना। और जो परा है, परा मतलब आत्मा परमात्मा, वो शाश्वत है। जैसे कि आत्मा शाश्वत चीज़ है, वो कभी नष्ट नहीं होती। तो भगवान ने गीता में बताया ना कि आत्मा को कोई गला नहीं सकता, कोई काट नहीं सकता, कोई जला नहीं सकता, कोई सुखा नहीं सकता। तो आत्मा में बहुत ही शक्ति है, जिसको चैतन्य शक्ति बोलते हैं, जिसकी शक्ति के द्वारा हम चलते हैं, फिरते हैं, गाते हैं, घूमते हैं, खाते हैं। तो ये सब शक्ति के, उस चैतन्य आत्म शक्ति के थ्रू ही हम वर्कआउट करते हैं। तो यही चीज़ें हैं। हमको गीता, भगवान ने जो गीता अपने मुख से गाई है उसके बारे में समझना होगा। जैसे कि भगवान ने गीता अर्जुन को सुनाया तो अर्जुन क्या बोला? नष्टो मोह स्मृति लब्ध्वा तव प्रसाद प्रसाद मया च्युता। मतलब भगवान आपके प्रसाद से मेरा मोह नष्ट हो गया। यह अठारहवें अध्याय में अर्जुन ने कहा था। और एक चीज और बोला था, निर्माण मोह जित संग दोषाध्यात्म नित्या विनिर्वृत्त कामा द्वंद्वे विमुक्ते सुख दुख संगे गच्छन्त मूढ़ा गच्छन्त पद्मा वयम मूढ़ा। तो भगवान के द्वारा जो ज्ञान प्राप्त हुआ उससे मोह नष्ट हो गया, अहंकार नष्ट हो गया अर्जुन का।
और जो गलत संगति थी वो दूर हो गई। तो भगवान के ज्ञान से ही हम भवसागर पार हो सकते हैं। और अध्याय सातवां जो है ज्ञान विज्ञान योग है, ये अवश्य पढ़ें कल गीता जयंती पर, क्योंकि भगवत गीता बहुत ही अध्यात्म से भरी गीता है, जिसमें कि भगवान ने यह बताया कि मैं आत्मा रूप में कृष्ण हूँ। स्वयं भगवान सबके हृदय में है, उसको जानने बस की देरी है। क्योंकि जो अपने आप को जानते हैं, जान जाते हैं, वो जो अपने आप को पा लेते हैं, आत्म साक्षात्कार कर लेते हैं, वो महापुरुष बन जाते हैं, मानव से महामानव बन जाते हैं। तो यही चीज़ें हैं, अगर आप अपने आत्मज्ञान को जान लोगे तो आप परम पद को प्राप्त हो जाएँगे। तो भगवत गीता का सार जो है वो आत्मज्ञान है। आत्मज्ञान सातवें अध्याय में है, जिसका नाम है ज्ञान विज्ञान योग। तो हमको गीता में हर चीज़ है, कर्म योग, ज्ञान योग, भक्ति योग, सांख्य योग, ध्यान योग, सब सब ज्ञान उसमें है। तो गीता अवश्य पढ़िए, भले आप पाँच श्लोक पढ़िए रोज, लेकिन गीता अवश्य पढ़िए। जय श्री राम, जय श्री कृष्ण।